Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कोल इंडिया लिमिटेड की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, कोल इंडिया द्वारा जो नोटिफिकेशन यहां पर इनवाइट की गई है, ये आपके एडवर्टाइजमेंट नंबर 03/2021 है, जिसमें फ्रेंड्स रिक्रूटमेंट आपकी निकाली गई है मैनेजमेंट ट्रेनी पोस्ट के लिए, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta.com पर मिल जाएंगी। आपको यहाँ पर डिसिप्लिन वाइज वैकेंसी दी गई है। 9/8/2021 से 8/9/2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा बीई, बीटेक, बीएससी इंजीनियरिंग या फिर एमएससी, एमटेक आपके पास रिलेवेंट डिसिप्लिन में है, 60% मार्क्स के साथ आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ में फ्रेंड्स गेट 2021 का स्कोर कार्ड भी आपके पास होना चाहिए, इसी के बेसिस पर आपका यहां पर सिलेक्शन होने वाला है। तो यहां पर बात करते हैं कोल इंडिया लिमिटेड की रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि एमटी पोस्ट के लिए इन्वाइट की गई है, इसका फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं इसके बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो फ्रेंड्स ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहां से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करेंगे और यहां पर आपको इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, इंस्ट्रक्शंस को आप रीड आउट कर सकते हैं। इसके बाद सबसे पहले आपको स्टार्ट टैब पर क्लिक करना है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। यहां पर फ्रेंड्स आपको देखिए जो इंस्ट्रक्शंस हैं ये आपको कंप्लीट होने देना है। इसके बाद आपको नीचे आना है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। सबसे पहले आप सेलेक्ट करेंगे पोस्ट, तो किस डिसिप्लिन में आप अप्लाई कर रहे हैं वो आपको देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर देना होगा आपका नाम। तो फ्रेंड्स आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर और उसके बाद आपकी active and valid mail ID आपको यहाँ पर दो दो बार एंटर करनी है और उसको वेरीफाई करना है। आपका मोबाइल नंबर, आपका मेल आईडी ये देने के बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और आपको यहाँ पर जो आपकी एप्लीकेशन आईडी है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसके बाद आप यहाँ से लॉग आउट करेंगे और उसके बाद लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए चाहिए आपको यहाँ पर यूज़र आईडी जो कि आपको मिल गई होगी, पासवर्ड, पासवर्ड आपकी मेल आईडी पर और आपको एसएमएस के थ्रू मिल जाता है। अगर वो नहीं मिलता है तो आपको यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड कर लेना है। आप यूज़र आईडी और एक कैप्चा कोड डालकर दोबारा से पासवर्ड को मंगवा सकते हैं और मेल पर आपके पास पासवर्ड आ जाएगा और उसके बाद आप यहाँ से अपनी यूज़र आईडी एंड पासवर्ड के थ्रू लॉगिन कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है click here to fill application form का। अगर ये ऑप्शन आपको मोबाइल में नहीं मिलता उस कंडीशन में फ्रेंड्स आपके मोबाइल पे जो प्ले स्टोर होता है प्ले स्टोर में जाना है, वहां पर आपको पफिन ब्राउजर डाउनलोड कर लेना है। पफिन ब्राउजर डाउनलोड करने के बाद आप सेम प्रोसेस करेंगे और उसके बाद फ्रेंड राइट हैंड साइड में वहां पर एक ऑप्शन होता है वहां पर डेस्कटॉप मोड का, तो आप डेस्कटॉप मोड में जैसे ही कन्वर्ट करेंगे उसके बाद आपको click here to fill application form का ऑप्शन मिल जाएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप मोबाइल में भी आप इस फॉर्म को आराम से अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर इस प्रोसेसिंग को आप कंप्लीट होने दें।
इसके बाद आप यहाँ से इस डाटा को क्लोज कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स सबसे पहले कैटेगरी आपको सेलेक्ट करनी है, जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, आप कोई भी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जेंडर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है आपका DOB means date of birth. तो आपको इस कैलेंडर के माध्यम से आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स नीचे है, अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो आप यस कर सकते हैं, टाइप ऑफ डिसेबिलिटी सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप यस करके आपकी ज्वाइनिंग डेट और रिटायरमेंट की डेट मेंशन कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। सीआईएल के एम्प्लॉय हैं अगर आप पहले से, तो अपनी एम्प्लॉयर आईडी और सब्सिडरी नेम आपको देना होगा, नहीं तो आप इसमें भी नो कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर के निवासी हैं इस टाइम के दौरान तो भी आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। बेसिक जानकारी है जो कि आप यहाँ फिल करेंगे और उसके बाद सेवन नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका जो फादर नेम है, आपका जो मदर नेम है और इसके अलावा आपका यहाँ पर जो मैरिटल स्टेटस है ये आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। ये आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आएगा आपका एड्रेस सेक्शन। तो देखिए आपका जो भी पूरा एड्रेस है, जो भी आप लिखते हैं अपने एड्रेस में वो आप यहाँ फिल करेंगे। आपका जो स्टेट है, जिस स्टेट के आप निवासी हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है, आपका सिटी आपका कौन सा है और आपका पिन कोड क्या है। तो ये बेसिक जानकारी आपके एड्रेस की आप देंगे। ये है आपका प्रेजेंट एड्रेस, प्रेजेंट में आप जहां रहते हैं, और ये है परमानेंट। अगर प्रेजेंट एंड परमानेंट सेम है तो यस पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री भी कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आएगा आपका यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन जो कि है आपके क्वालिफिकेशन का। तो सबसे पहले दिया गया है सीजीपीए या फिर ओजीपीए अगर आपको मिला हुआ है तो आप उसके इक्विवेलेंट परसेंटेज ऑफ मार्क्स को आपके बोर्ड, यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट के जो भी आपका यहाँ पर फॉर्मूला है कन्वर्जन का, उसके थ्रू आप यहाँ पर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले टेंथ की डिटेल को फिल करना है तो आप यहाँ पर देंगे सबसे पहले बोर्ड का नाम, इसके बाद किस इंस्टीट्यूशन से आपने ये कंप्लीट किया है। इसके बाद यहाँ पर आप चाहें तो अपने जो सब्जेक्ट्स के नेम है आप स्पेस देंगे। इसके बाद इस तरह से सब्जेक्ट के नेम आप लिख सकते हैं। नहीं अगर आप सब्जेक्ट के नेम देना चाहते हैं टेंथ में तो आप यहाँ पर ऑल जनरल सब्जेक्ट्स की एंट्री भी कर सकते हैं। इसके बाद है आपका ईयर ऑफ पासिंग, मतलब आपने इसको कब पास आउट किया है तो आप यहाँ पर आपका जो भी ईयर ऑफ पासिंग है वो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। आपका परसेंटेज ऑफ मार्क्स आप यहाँ पर फिल करेंगे। ऐसे ही सेम आपको टेन प्लस टू में आपके बोर्ड का नाम, आपके स्कूल का नाम, आपके सब्जेक्ट्स का कॉम्बिनेशन, आपका यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग क्या है, आपका यहाँ पर जो परसेंटेज ऑफ मार्क्स है वो क्या है, वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको मिलता है यहाँ पर गेट डिटेल्स जो कि आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। तो सबसे पहले है ईयर ऑफ क्वालिफाइंग, तो 2021 ही आएगा। इसके बाद आपको गेट का रजिस्ट्रेशन नंबर देना है, गेट का जो स्कोर है आपके आउट ऑफ 100 ये आपको देना होगा। आपका नाम क्या है गेट के स्कोर कार्ड पर, डेट ऑफ बर्थ क्या है आपके गेट 2021 के स्कोर कार्ड पर, ये आपको देना होगा। और इसके बाद यहाँ पर है click below to validate GATE registration number, तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो गेट रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको आपको वैलिडेट भी यहाँ पर करना होगा।
वैलिडेट करना ज़रूरी है, अगर वैलिडेट ये नहीं होगा तो फ्रेंड्स आप आगे प्रोसेस नहीं कर पाएंगे। और ये सब जानकारी आपको आपके स्कोर कार्ड पर मिल जाती है, तो अपना जो भी स्कोर कार्ड है गेट 2021 का, वहां पर आप इन डिटेल्स को नोट डाउन करके यहाँ पर फिल करेंगे और डाटा को वैलिडेट कर लेंगे। इसके बाद है ग्रेजुएट डिग्री डिटेल्स। तो सबसे पहले यहाँ पर बीई बीटेक आपके पास क्या है वो आपको देना है, स्पेशलाइजेशन देना है, इंस्टीट्यूट का नाम, ईयर ऑफ पासिंग क्या है और परसेंटेज ऑफ मार्क्स क्या है, ये आपको बेसिक जानकारी देनी होगी। इसके बाद पीजी डिग्री डिटेल अगर आपको देना चाहें दे सकते हैं, आपका कोई भी एक्सपीरियंस है आप उससे रिलेटेड जानकारी देना चाहें आप इस यहाँ पर जानकारी दे सकते हैं और उसके बाद आप इस डाटा को यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। तो बेसिक जानकारी आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो डाटा है यहाँ पर देखिए आपकी कंप्लीट हो जाएगी और इसके बाद यहाँ पर आपको फीस शो करती है। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। सबसे पहले है पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, आप यहाँ पर फ्रेंड्स अपलोड करेंगे, 100 केबी का साइज है। सिग्नेचर आपको अपलोड करना है 100 केबी के साइज में। और इसके बाद matriculation certificate means DOB proof आपको अपलोड करना होगा और ये आपका 1 एमबी का साइज रहेगा मैक्सिमम। और पीडीएफ या जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड कर सकते हैं। इंटरमीडिएट या फिर डिप्लोमा ट्वेल्थ की मार्कशीट आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। इसके अलावा यूजी डिग्री मतलब बीटेक की जो डिग्री है वो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। आपकी 1 एमबी का साइज यहाँ पर भी रहेगा। गेट 2021 का स्कोर कार्ड आपको यहाँ पर अपलोड करना है और कास्ट सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो ये डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपको यहाँ रिक्वायर्ड हैं अपलोड करने के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आपको अपलोडेड का मैसेज मिल जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर ये जो कैप्चा कोड आपको दिया गया है ये कैप्चा कोड फिल करना है, एग्री करना है और उसके बाद यहाँ से आपको डाटा का प्रीव्यू चेक करना है। प्रीव्यू चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने कोई भी गलती कर दी है आप उसे सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है प्रीव्यू में कोई भी गलती नहीं है उस कंडीशन में ही आप यहाँ से इसे सबमिट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो पेमेंट गेटवे है वो आपका ओपन होना चाहिए, पर क्योंकि अभी साइट स्टार्ट हुई है तो आपको पेमेंट का अभी यहाँ पर एरर शो करेगा। बाकी बाद में आप यहाँ पर जो पेमेंट है वो आपने किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से आप कर सकते हैं। और इसके लिए आप जो लॉगिन पोर्टल है यहाँ पर फ्रेंड्स आप अपने यहाँ पर जो लॉगिन है सेक्शन का, इस पर आप क्लिक करेंगे, आपकी यूजर आईडी एंड पासवर्ड के थ्रू आप लॉगिन कर पाएंगे। अगर पेमेंट आपने नहीं किया है तो आप एडिट भी कर सकते हैं और एक बार पेमेंट करने के बाद आप इसमें एडिट भी नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ तक की जो प्रोसेस है वो फ्रेंड मैंने आपको बता दी है। बाकी की जानकारी आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.